प्लाट ही प्लाट संपर करें 9425453530 नंगरी पिकास इवा मावास पन्प्री स्री भूकन सहने धंते रस किस्व महुरत पर बांदरी नकर पड़िसत शेत्र के बासेंगों को नभीन बांदरी तहजील का उफाट दिया इसके साथ ही उन्होंने बांदरी नकर पड़िसत शेत्र के सेकड़ों पिम आबास इद्काईयों के खाते में किस्त के 638 कड़ोराची सेंगल के लिख के माध्यम से डाली मंतरी श्री सहने कहा कि बांदरी नकर पड़िसत के आर्वेमेक सरवी में पात्र पाये गए 600 हिद्काईयों को 10 दिन के भीतर आबास इतू पट्टे बित्रत किये जाएंगे जिन पर पिम आबास भी सुईक्रत होंगे इस आउसर पर मंतरी श्री सहने कहा है कि बांदरी में तहसील खुले से तहसीदार यहीं बैठेंगे तो छेतर के लोगों को मालतों नहीं जाना पड़ेगा उन्होंने कहा है कि अब जनपत और तहसील दोनों के काम बांदरी में ही हो जाएंगे उन्होंने प्रधान मंत्री आबास के हित्रगाहियों को रासी बित्रत करती हुए कहा है कि जिनके पास आबासी पट्टे नहीं है उन हित्रगाहियों को लगबक आठ से दस दन में आबासी पट्टे बित्रत किये जाएंगे और असपर मकान बना ने आवास योजना का लाब भी दिया जाएगा के हमारे छेत्र में सम्जिद्धी आए संपन्यता आए गरीवी दूर हो हमारे छेत्र के नौजबान बेटे बेटियों को रोजगार मिले हमारे कितानों को चिचाई के लिए पानी मिले और छेत्र में सम्पन्यता आए आप सबसे जीवन में सम्पन्यता आए ऐसी इश्वर से मैं कामना करता हूँ और मुझे विश्वास है कि सम्पन्यता भी आएगी लोजगार भी मिलेगा और गरीवी दूर होगी पहले से हम सब लोग काफी आगे बड़े हैं और आगे आने वाला समय जो है वो और सम्पन्यती लेकर आएगा ये विश्वास मैं आप सब को दिलाता हूँ पर पहले की 50 साल की बांदरी और अभी की 8 साल की बांदरी को देखेंगे तो जमीन आसमान का अंसर आप सब को देखने बहेगा आज जब मैं आपके बीच में आया हूँ तो दीपावली का उख्वार लेकर आपके बीच में आया हूँ और आज दीपावली के इस अवसर पर मैं बांदरी में तैसील सीकृत हो गई है इसका आपको देता हूँ सरकार से बांदरी तैसील सीकृत हो गई है और अगले महिने से बांदरी तैसील का काम प्रारम हो जाएगा और यहीं पर तैसील दार बैठने लगेंगे आपको कहीं पर भी जाने की आवश्चक्ता नहीं होगी आपको कहीं